Hello everyone, welcome back to your own channel Study World of Vidya. आज है 24 जनवरी और आज आप लोगों का कोई भी RRB NTPC का एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन जो कल आप लोगों का 23 जनवरी को फर्स्ट और '2nd shift के एग्ज़ाम हुए थे उसके मुझे जीके और कंप्यूटर के 78 क्वेश्चंस मिल चुके हैं। तुरंत की तुरंत इतने क्वेश्चंस नहीं मिल पाते, लेकिन उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स कमेंट करके क्वेश्चंस बताते हैं, कुछ बाद में भी टेलीग्राम पर सेंड करते रहते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ सभी 78 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाली हूँ कि क्या-क्या क्वेश्चंस बने थे। आप लोगों के आने वाले शिफ्ट में जो भी एग्ज़ाम है ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक करने के पैसे नहीं लगते और फ्री की चीज़ छोड़ा मत करिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस को। तो फर्स्ट शिफ्ट का पहला क्वेश्चन था, संयुक्त राष्ट्र का सदस्य देश कौन सा नहीं है? तो आपके ऑप्शन में दिया था मलेशिया। मलेशिया पर आपको टिक करना था। मलेशिया संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र संघ के 5 स्थायी सदस्य देश हैं। वो कौन-कौन से हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो 5 स्थायी सदस्य देश हैं अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन, चीन। ये पांचों स्थायी सदस्य देश हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि अजंता गुफा में किस प्रकार का चित्रण किया गया है? तो अजंता गुफा में भित्ति चित्रकला का चित्रण किया गया है। अगला क्वेश्चन था, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन हैं? तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जो जनक हैं वो हैं विक्रम साराभाई। अगला क्वेश्चन था, पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए 4 महत्वपूर्ण घटक क्या हैं? तो पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए जो 4 महत्वपूर्ण घटक हैं वो हैं वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड, सनलाइट और क्लोरोफिल। ये चारों प्रकाश संश्लेषण के लिए महत्वपूर्ण घटक हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि सी एस आई आर की फुल फॉर्म क्या होती है? तो सी एस आई आर की फुल फॉर्म है Council of Scientific and Industrial Research. अगला क्वेश्चन था, उपयोगिता यानी कि उपयोक्ता यूजर्स तथा कंप्यूटर सिस्टम के बीच मध्यस्थ क्या कार्य करता है? तो ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य करता है। किसका कार्य करता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य करता है।
अगला क्वेश्चन था, दूसरी पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित है? तो हमारी जो दूसरी पंचवर्षीय योजना है यह महलनोबिस योजना पर आधारित है। अब ये महलनोबिस योजना क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। तो महलनोबिस योजना एक आर्थिक विकास मॉडल की योजना थी जिसकी खोज भारतीय सांख्य शास्त्री प्रशांता चंद्र महलनोबिस ने सन उन्नीस सौ तिरपन में की थी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन था कि यूपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यूपीयू की फुल फॉर्म है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन। अगला क्वेश्चन था, तात्या टोपे का संबंध किस क्रांति से है? तो आप सभी लोगों ने I think hundred percent correct answer लगाया होगा कि तात्या टोपे का संबंध अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से है और ये झांसी की रानी के गुरु भी थे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो भारत का जो पहला सुपर कंप्यूटर है वो है परम एट थाउजेंड, जबकि दूसरा सुपर कंप्यूटर है परम सिद्धि। ध्यान रखिएगा, भारत का जो पहला सुपर कंप्यूटर है वो है परम एट थाउजेंड और दूसरा सुपर कंप्यूटर है परम सिद्धि। अगला क्वेश्चन पूछा था यहाँ पर कि लंकेश्वर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है? तो लंकेश्वर जो तेल शोधक कारखाना है ये गुजरात राज्य में स्थित है और कौन से जिले में स्थित है? तो भरूच जिले में स्थित है, गुजरात के भरूच जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि उन्नीस सौ सैंतीस कांग्रेस अधिवेशन सबसे पहले किस गांव में हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतीस का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था वो सबसे पहले फैजपुर गांव में हुआ था। फैजपुर गांव कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन था, जीवों की कोशिकाओं में बिना ऑक्सीजन श्वसन प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो जीवों की कोशिकाओं में बिना ऑक्सीजन की जो श्वसन प्रक्रिया होती है वह कहलाती है अव्ययी श्वसन प्रक्रिया। अगला क्वेश्चन था, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा कब किया था? तो पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा पंद्रह सौ दस ईस्वी में किया था। अगला क्वेश्चन था, अक्टूबर दो हज़ार बीस तक संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तो वर्तमान में संविधान में अनुच्छेदों की संख्या है चार सौ अड़तालीस। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, ऐसे प्राणी जो कई वर्षों तक खोजने पर भी नहीं पाए जाते उन्हें किस प्रजाति में रखा जाता है? तो जो प्राणी ऐसे जानवर या ऐसे प्राणी जो कई सालों तक खोजने पर भी नहीं पाए जाते हैं उन्हें विलुप्त प्रजाति में रख दिया जाता है।
अगला क्वेश्चन था, पर्यावरण को इनमें से कौन हानि नहीं पहुंचाता है? तो चार ऑप्शन थे वहां पर, उनमें से जो आपको करेक्ट आंसर पर टिक करना था वो था ओजोन परत के बढ़ने से। ओजोन परत के बढ़ने से हमारे पर्यावरण में कोई भी नुकसान नहीं होता है। अगला क्वेश्चन था कि भारत का सबसे बड़ा विजय स्टैचू कौन सा है? तो भारत का जो सबसे बड़ा विजय स्टैचू है वो है विजय स्तंभ, और ये कहाँ पर है? तो ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। अगला क्वेश्चन था, नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो नीलगिरी पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है डोडा बेटा, और ये कहाँ पर है? तो ये तमिलनाडु में स्थित है। अगला क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड है, ये एसएससी सीएचएसएल में भी आया था, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में भी आया था और ये आप लोगों के इस एग्जाम में भी आ गया। तो 2022 का जो फुटबॉल विश्व कप है वो कतर में आयोजित होगा। अगला क्वेश्चन था कि वंदे मातरम गीत कहाँ से लिया गया है? तो वंदे मातरम जो गीत है वह बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखित है और किन भाषाओं में लिखा गया है? तो ये संस्कृत और बांग्लादेश इन दोनों भाषाओं में लिखा गया है और इसका प्रकाशन सन 1982 में उनके उपन्यास आनंद मठ में अंतर्निहित गीत के रूप में हुआ था। यानी कि किस उपन्यास से लिया गया है? तो आनंद मठ उपन्यास से लिया गया है। और इस गीत को गाने में पैंसठ सेकंड का समय लगता है, यानी कि एक मिनट पाँच सेकंड का समय लगता है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि जो ओनम त्योहार मनाया जाता है केरल में, उस त्योहार पर कौन सा खेल खेला जाता है? तो ओनम त्योहार पर नौका दौड़ होती है। क्या होती है? नौका दौड़ होती है। अगला क्वेश्चन था, पनामा पेपर लीक किस कंपनी से संबंधित है? तो इसके बारे में हम डिटेल में बात कर लेते हैं। तो पनामा पेपर एक अंतर्राष्ट्रीय रूप से किया गया भ्रष्टाचार है जिसका खुलासा लगभग 11.5 मिलियन डॉक्यूमेंट फाइल के लीक होने से हुआ है और यह फाइल पनामा स्थित एक अपतटीय मोसस्क फोनसेका फर्म से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो मोसस्क फोनसेका फर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे कि टेलीफोन लाइन के ज़रिए सबसे तेज़ इंटरनेट किस विधि से पहुंचाया जाता है। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल ना भूलें। अगला क्वेश्चन था, एकात्मक राज्य में कौन सी सरकार सभी शासकीय कार्य कर सकती है? तो एकात्मिक जो राज्य होते हैं उनमें केंद्र सरकार सभी शासकीय कार्य कर सकती है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि सागा 220 क्या है? तो यह एक सुपर कंप्यूटर है। अगला क्वेश्चन था, अबीसीनिया किस देश का पुराना नाम है? तो अबीसीनिया इथोपिया देश का पुराना नाम है। अगला क्वेश्चन था, ट्रोजन हॉर्स क्या है? ट्रोजन हॉर्स एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। अगला क्वेश्चन था, भारत छोड़ो आंदोलन के समय अरुणा आसिफ ने कहाँ झंडा फहराया था? तो अरुणा आसिफ ने मुंबई के गोवालिया टैंक मैदान में झंडा फहराया था। अगला क्वेश्चन था कि भीमराव अंबेडकर हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो भीमराव अंबेडकर जो हवाई अड्डा है यह महाराष्ट्र राज्य के नागपुर शहर में बना है और इसे और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे सोने गांव हवाई अड्डा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन था कि सम्राट अकबर की मुगल सेना ने अहमदनगर की रक्षा के लिए किस भारतीय मुस्लिम महिला योद्धा को जाना जाता है? तो सम्राट अकबर की मुगल सेना से अहमदनगर की रक्षा के लिए चांद बीबी को योद्धा के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ से आप लोगों के सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस स्टार्ट होते हैं। अगर आप लोगों ने फर्स्ट शिफ्ट का फुल एनालिसिस देख लिया है तो सेकंड शिफ्ट भी ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को पता चल सके कि किस टाइप के क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है, चार मीनार किसने बनवाया था? तो चार मीनार का निर्माण मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने करवाया था। कब करवाया था? तो 1551 में करवाया था और ये कुतुब शाही वंश के पांचवें शासक थे। अगला क्वेश्चन था यहाँ पर कि घूमर किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसे तो आप लोगों ने किसी ने भी गलत नहीं किया होगा, क्योंकि घूमर जो है वो राजस्थान का लोक नृत्य है और इस पर एक सॉन्ग भी बना हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि कथकली किस राज्य का लोक नृत्य है? तो कथकली आप सभी लोगों को पता है, केरल राज्य का सुप्रसिद्ध शास्त्रीय लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन था कि तैरता हुआ विद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन को भी हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जिससे कि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो 13 फरवरी 2017 को मणिपुर की लोकटक झील में पानी पर तैरते हुए प्राथमिक स्कूल का आरंभ किया गया था। कब की आरंभ कब किया गया था? तो 13 फरवरी 2017 को। कहाँ पर? तो मणिपुर राज्य में। और मणिपुर राज्य की किस झील पर?
तो मणिपुर राज्य की लोकटक झील में इसका आरंभ किया गया था। और अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि भारत का पहला तैरता हुआ स्कूल कहाँ पर है, तो वो मणिपुर में है। और कौन सा है तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। इसका नाम क्या है, तो इसका जो नाम है स्कूल का वो है लोकटक फ्लोटिंग एलिमेंट्री स्कूल और ये इम्फाल से लगभग 50 किलोमीटर दूर स्थित है। अगला क्वेश्चन था कि पद्मावत के लेखक कौन हैं? तो पद्मावत के जो लेखक हैं वो है मलिक मोहम्मद जायसी। अगला क्वेश्चन था, जनवरी 2021 तक भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितनी बार अस्थायी सदस्य बना है? तो ये चार बार अस्थायी सदस्य बना है। अगला क्वेश्चन था, कोशिका का शक्ति ग्रह कौन सा है? तो कोशिका का जो शक्ति ग्रह है वह है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति ग्रह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन था, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स किस द्रव्य में होते हैं? तो ये प्लाज्मा में होते हैं। ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जन जिनकी लैंग्वेज मैंने कल गलत बताई थी, लेकिन स्टूडेंट्स ने कमेंट करके वो सारे क्लियर कर दिए और इसकी सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस तरह से बना था। तो यहाँ पर आज के जो क्वेश्चंस मैं करा रही हूँ उनमें आप लोगों को कहीं भी किसी भी तरह का डाउट नज़र नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन था कि नगर पालिका के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? तो नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए कम से कम 21 वर्ष की आयु होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन था, इनमें से कौन सा रोग वायरस जनित नहीं है? तो वहाँ वैसे तो बहुत सारे रोग हैं जो वायरस जनित नहीं हैं, लेकिन जो वहाँ आपको एग्जैक्ट टिक करना था वो टीबी पर टिक करना था। अगर आप लोगों ने टीबी आंसर किया है तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन था, महात्मा गांधी को चंपारण आंदोलन के लिए किसने आमंत्रित किया था? तो राजकुमार शुक्ला ने पत्र लिखकर महात्मा गांधी जी को चंपारण आंदोलन के लिए निमंत्रित किया था। अगला क्वेश्चन था, ध्वनि का वेग ठोस से गैस में जाने पर कैसा हो जाता है? तो ध्वनि का जो वेग होता है वो ठोस से गैस में जाने पर कम हो जाता है। अगला क्वेश्चन था, स्वतंत्रता के बाद पहली बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनी है? तो स्वतंत्रता के बाद पहली जो बहुउद्देशीय परियोजना है वह दामोदर नदी पर बनी है। अगला क्वेश्चन था, Chashma three nuclear power plant किस देश में है? तो ये पाकिस्तान देश में स्थित है।
अगला क्वेश्चन था, एसी और डीसी में, यानी कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करने वाला उपकरण कौन सा है? तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने वाला जो उपकरण है वो है रेक्टिफायर। अगला क्वेश्चन था, सौभाग्य योजना किससे संबंधित है? तो डिटेल में जानेंगे। तो सरकार सौभाग्य योजना के तहत गरीब परिवार के घर पर आकर बिजली कनेक्शन देने की पहल कर रही है, यानी कि जो सौभाग्य योजना है वह बिजली कनेक्शन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन था, अप्रैल 2019 में ईस्टर पर आतंकी हमला कहाँ पर हुआ था? तो ये श्रीलंका पर हुआ था। अगला क्वेश्चन था, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है। और ये नर्मदा नदी कहाँ पर है? तो ये गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन था, निर्भया क्रूज मिसाइल की मार्क क्षमता रेंज कितने किलोमीटर है? तो निर्भया क्रूज मिसाइल की जो मार्क क्षमता रेंज है वो 1000 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन था, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनघनत्व सबसे अधिक था? तो बिहार का था। अगला क्वेश्चन था, गयासुद्दीन बलबन का शासनकाल कितना था? तो इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो गयासुद्दीन बलबन का जो वास्तविक नाम है वो है बहाउद्दीन और दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का एक शासक था। यानी कि गयासुद्दीन बलबन कौन थे? तो ये दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश के एक शासक थे और इन्होंने सन 1266 से 1286 तक राज्य किया था। अगला क्वेश्चन था, नेपाली लड़की वंदना ने longest dancing marathon by and individual पर 126 घंटे तक लगातार नृत्य करके किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? तो वंदना ने हेमलता द्वारा जो रिकॉर्ड बनाया गया था उसे तोड़ दिया था। जो वंदना है उन्होंने 126 घंटे तक लगातार डांस किया है, तो फिर हेमलता ने कितने घंटे तक किया था इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो हेमलता ने सन 2011 में 123 घंटे 15 मिनट तक लगातार नृत्य किया था और जो वंदना है उन्होंने 126 घंटे तक किया है, तो यहाँ पर हेमलता का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अगला क्वेश्चन था, मॉडेम किससे कनेक्ट होता है? तो मॉडेम का प्रयोग कंप्यूटर को टेलीफोन या केबल से डाटा भेजने के लिए किया जाता है।
अगला क्वेश्चन था, हार्ड डिस्क किस प्रकार की मेमोरी है? तो हार्ड डिस्क सेकेंडरी मेमोरी है। अगला क्वेश्चन था कि साइमन कमीशन में कितने भारतीय सदस्य थे? तो डिटेल में बात करेंगे यहाँ पर। सबसे पहले बता दूं, साइमन कमीशन में ज़ीरो यानी कि कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। तो फिर कौन सदस्य थे इसके बारे में जान लेते हैं। तो ब्रिटिश सरकार ने साइमन आयोग का गठन सर जॉन साइमन के नेतृत्व में भारत में भारतीय शासन अधिनियम 1919 की कार्यप्रणाली की जांच करने तथा प्रशासन में सुधार हेतु सुझाव देने के लिए किया था। और इस कमीशन में सात सदस्य थे जो सभी ब्रिटेन की संसद के मनोनीत सदस्य थे। यानी कि जो साइमन कमीशन है उसमें टोटल और टोटल ब्रिटेन की संसद के मनोनीत सदस्य थे, भारतीय कोई भी सदस्य नहीं था। अगला क्वेश्चन था, किस योजना के तहत भारत के सभी राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग से मुक्त करना है? तो सेतु भारतम योजना के तहत भारत के सभी राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग से मुक्त करना है। अगला क्वेश्चन था, अठारह सौ सत्तावन के बाद बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों द्वारा निर्वाचित करके कहाँ भेजा गया था? तो बहादुर शाह जफर को रंगून में भेजा गया था। अगला क्वेश्चन था, संसद की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो संसद की जो कार्यपालिका होती है उसका जो संवैधानिक प्रमुख होता है वो राष्ट्रपति होता है। अगला क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पृथ्वी से कितने किलोमीटर ऊंचाई पर होता है? तो 400 किलोमीटर ऊंचाई पर होता है। अगला क्वेश्चन था, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को बनाए रखना और उसकी रक्षा करना क्या है? तो ये हमारा मौलिक कर्तव्य है कि हम भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को बनाए रखें और उसकी रक्षा भी करें। अगला क्वेश्चन था, पंपास सावंत किसके उदाहरण हैं? तो पंपास सावंत घास के मैदान के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन था यहाँ पर, मुक्तिबोध प्रदेश किस साम्राज्य की प्रशासनिक इकाइयाँ हैं? तो मुक्तिबोध प्रदेश गुप्त साम्राज्य की प्रशासनिक इकाइयाँ हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, 2019 में न्यूयॉर्क में किस कंपनी ने हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की थी? तो ऊबर ने न्यूयॉर्क में हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की थी।
यहाँ पर हमारा वीडियो एंड होता है। यहाँ पर मैंने काफ़ी जगह से क्वेश्चंस कलेक्ट किए, मेरे पास टेलीग्राम पर सेंड किए गए, कुछ कमेंट बॉक्स में भी आए। तो इस तरह से मैंने सारे क्वेश्चंस को मिलाकर ये 75 क्वेश्चंस लेकर आई हूँ मैं आप लोगों के लिए। तो ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आप लोगों को आने वाले टाइम में सभी क्वेश्चंस के आंसर जेन्युइनली 100% मिल सकें। यहीं पर वीडियो एंड करते हैं। Thanks for watching the video.